जी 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 ओके निर्दलिय सांसद हैं पप्पु यादव और बड़े वरिश नेता हैं और मेरी तो इनसे मुलाकात भी बहुत पुरानी हैं पप्पु यादव जी आपके साथ धोका हुआ है डॉक्टर सुधानशु तर्वेदी तो यही कह रहे हैं और आज आपने सदन में बुला यह रंग में भंग डाल रहे हैं प्रश्ण यह है कि रंग में भंग डाल कौन रहा है और जब अमरजंसी की बात होती है तो उस आपातकाल की बात होती है जब वाकई इस देश के सविधान को दरकिनार कर दिया गया था और सिरफ और सिरफ एक नेत्री के लिए यह देखिए राहुल गांदी जी गण्रों निये और भी लोगों ने कई बार ऐसी घटनाओं के बारे में जिक्र चाहज शीख की घटना हो उनून्वे पहले भी कहा कहा दिया है कि यह कॉँरेस से भूल हो सकती है उसके लिए राहुल गांदी जी घडिके कर चूप है पहला दूसरी बात जब आपने रंग की भंग की बात की मैंने का आज का जो महाल था ना वह एक ऐसे सम्मान स्वाभिमान और अभिमान की प्रतीक की चेहर है जो हमारी लुक्तांत्रिक मुल नहितिक मुल और संबेदानिक इतिहास को गौर्बानमीत करता है और उस पद पर उस नए नए मेरी बात तो सुनने में ने कहा कि आज बहुत ही अच्छे बाहुद में सदन के नेता सदन के विपक्स के नेता दोन आप पूरे तरीके से पॉलिटिकल बोलने को आप एक डिश्वीडम है आप मझ पीश दीजिए मेरी आवास सुन रहा है जी जी बिलकुल आपके चुनोई मुद्धा बनाएए मैंने मैंने कहा चुनोई मुद्धा बनाएए आप पॉलिटिकल पार्टी हर एजेंडिक ओठाती है हमें उसमें कोई आपती नहीं हम एक दूसरे के लिए नहीं है लेकिन आज का जो माहुल था जब राहुल गांदी जी प्रतिपक्स के नेता बने देखे एक बात समझे मैं कभी लाई लपट की बात नहीं करका हूँ अलग बात है हम निरदलिये चुनोई तरीों में हमिःत बार पांच बार विश्वासा यह विश्वास एक उमीद बेटे के तरह बिहार और पूर्णिया को हम से हैं लेकिन मुद्दा यहां नहीं है मुद्दा यहां है कि एक व्यक्ति आप याद किजिए मनमोहन सिंग्जी की दूसरी पारी जिन्होंने प्रदान मंत्री की कुर्सी छोड़कर लगातार आज के जूमें पांच-दस किलो मुद्ध ओफीटर लोगों को चलन मुचार तो है उसने एक एक अबाज बना देश्कामनिपूर से लेकर हम मनिपूर की दिमोक्रेसी की बात करेंगे हम बात करेंगे करनाटक में चुनी ही ही सरकार की हम बात करेंगे मत्यप्रदिश देखें फिर संबीत भाई बोलेंगे कि आगे क्या हुआ आगे ने कॉंग्रेस ने क्या तीक है पड़ंपड़ा क्या बनी रानी चाहिए करनाटक की सरकारगिरी जैसे महारास्टा की सरकारगिरी और भालासर ठाकरे का जब जिक्राता है तो मुझे याद आता है कि एक MP अटल जी और अडवानी जी का वो साथ बाला साहब का और वो एक मित्रवत एक भाव मनलब वो साथ को जब मैं याद करता हूं और उसके बाद जितने नेता इस देश में बने भी जैपी की वो किस तरह जाकर के समर्पन के भाव के साथ आसिर्म ख़वाद लेते थे हम बाला साथ हम ठाकर नहीं रहें उसकी भी जिक्र नहीं करेंगे हम बात करेंगे कि पॉंच जजने चाहिए to तो सुनिये ना एक केस में इनवल्ब में चलिये अलजभल थे या नहीं थे उसको न्याले को देखना है उन मुखमंत्री को आपने पस सिर्फ एक ही कारणों से कि कोई आख मिला करके नहीं देखे लोकतंतर में विविजताओं से भरा है हम दोनों को अबसर मिला है हम दोनों की विचारदारा अलग-अलग हो सकती है लेकिन जब डेवलप्मेंट की बात दिल्ली की आती है अंचीजों की आती है तो आप उसको देखिए तीन बार के संसद्य जीवन में उस व्यक्ति पर जिन्होंने कोई मंत्राले नहीं ली और उस व्यक्ति पर एक आरोप लगा करके ज सुन तो लीजिए एक मिनट के लिए अर्विर के जिवाल जी को सीवी आई जिस तरह जा करके नौटीज जा करके थमा करके जाके कहता है कि मैंने आपको गिरफतार कर लिया सेम सरकम्टांसिस के केस है एडी ने दूस्ते तरीके से उसको इंटर्परेशन किया और सी बी आई सरकम्टांसिस को देने की ज़रत है आप तंग करने के ख्याल से सार सुने समभीद वायं तंग करने के किसी चीज़ को आप करते हâm है यह आपने घांटन के मुक मंतरी का आप तो आप आपको लगेगा आप इस ऐसे उसको नहीं समझे मैं नहीं कह रहा हूं लेकिन यह तो य लेकिन मैं सुदान्शुत्रवेदी से जवाब जर्वादेता हूँ मेरा मेरी एक बात तो सुनेगे मेरी एक बात पूला आप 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 पांच बाते सुनेगे ने जितना स्वाहदपूर बतावरन था शकारात्मक और रचनात्मक दोनों बात भी और उसके बाद चेयर से एक पूर प्रधान मंत्री इंदरा गांडी जी जिसको आज भी सर्वे कराएगा तो उनकी डैनमीक बहुत इतियास है एक बड़ी भूल एक बड़ी घर ठीक है ठीक है ठीक है फपुजी पपुजी सुदान पर चले गए आप आप अमर्जंसी पर गए इंद्रा जी पर गए आप अर्विंद केज्रिवाल के विशे पर चले गए अपने इस चर्चा को बहुत विस्तार से आप ले गए जो कि अच्छी बात है सुधान शुत्य में प्रस्त है कि ये जो लोक्षाही है इसको आप अब अब आदमी पार्टी और कॉंग्रेस का गडबंधन तूट चुका है और कॉंग्रेस पार्टी दिल्ली में पानी की समस्या को लेकर केज्रिवाल सरकार के खिलाप प्रदर्शन कर रही है अब पता नहीं आपको कैसे ध्यान आरा आप कॉंग्रेस का पक्ष ले रहे है और केज्रिवाल जी के फिवर भी ले रहे है और जिस शराब गोटाले को लेकर उनको चार्शीटों के अंदर हैं कॉंग्रेस के एक नहीं धरजनों बयान है बाकाइदा आजये माकन जी की प्रेस कॉंफरेंस है कि केज्रिवाल जी ने शराब गोटाला किया है और उन्हें अंदर होना चाहिए अब हमें समझे नहीं आ रहा है और पंजाब में भी अगेंस में लड़ चुके हैं आप अच्छा सदन में आप जो वातावरण की बात कर रहे थे आज जिस समय एमर्जनसी का विशय आया कॉंग्रेस के सांसरों में हला मचाना चुरू किया उस समय समय